नमस्कार, स्वागत है आपका Absolute India News में पेश है बॉलिवुड की ताजी सुर्खियां कुछ महीनों पहले ललत मोदी और सुश्मिता सेन ने सोशल मीडिया पर अपने रिलेशन्शिप का एलान किया था और अब दो महीने बाद दावा किया जा रहा है कि यह दोनों अब अलग हो गए है ललत मोदी ने सुश्मिता के साथ लगाई अपनी डीपी और बायो चेंज कर दी है जिसके बाद यह अंदाजा लगाया जा रहा है कि अब यह दोनों साथ में रचाचाड़ा और अली फैजल की शादी अब तक कई कारणों से तलपी जा रही है बट अब फाइनली यह शादी होने वाली है इसको लेकर कई जानकारिया सामने आई हैं खबरे आ रही हैं कि दोनों इस महीने के आन तक शादी करने वाले हैं दोनों intimate शादी करेंगे और 5 दिनों तक शादी का celebration चलता रहेगा इसके अलावा दोनों दिल्ली और मुंबई में reception भी देंगे आथ्या शेटी और केल राहूल की शादी को लेकर फिर से चर्चा शुरू हो गई है खबर है कि दोनों सुनीर शेटी के खंडाला वाले बगले में शादी करेंगे शादी की डेट केल राहूल के वर्क शिड्यूल के हिसाब से पैह होगी कार्तिकारे ने सोमवार की सुबह अपने इंस्टेग्राम से जानकारी दी कि वह जल्द ही आशिकित्ती में काम करने जा रहे है फिल्म का निर्देशन अनुराग बासु कर रहे है अब इस फिल्म की लीड एक्ट्रेस को लेकर भी अपडेट आई है कहा जा रहा है कि कार्तिक के एफोजेट जैनिफर विंगेट नजर आ सकती है इस बात पर रियाग कर अनुराग बासु ने एक नियूस पोर्टल को बताया कि वह अभी भी कास्टिंग के काम में बिजी है